हेलो दोस्तों, जब आपके adsense अकाउंट में 10 डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद आपको identity verification करना होता है। ये वेरिफिकेशन तब करना होता है जब आपके अकाउंट पर 10 डॉलर कंप्लीट हो जाएं। जैसे आपके अकाउंट पर 10 डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं, आपके यूट्यूब स्टूडियो में 10 डॉलर शो होने लगते हैं, आपको एक जीमेल मिल जाता है। जीमेल में नोटिफिकेशन आ जाती है कि आपको अपना अब identity verification कराना होगा। लेकिन आपको लगता है कि 10 डॉलर कंप्लीट हो चुके हैं और हमारे ऊपर जीमेल नहीं आई, तब आपको क्या करना है, आपको adsense अकाउंट चेक करना है। जब adsense अकाउंट आप चेक करोगे तो वहां पर कुछ इस तरह से, जैसे आप adsense अकाउंट आप ओपन करोगे जिस जीमेल से आपने adsense अकाउंट बनाया है, तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ रेड पट्टी में एरर का ऑप्शन एक आ जाएगा जहां पर लिखा होगा आ, ये अकाउंट रिक्वायर्ड लिख कर आएगा, अकाउंट रिक्वायर्ड लिख कर आएगा, रेड एक पट्टी होगी जहां पर आपको एक एरर का आइकन मिलेगा, उसके सामने गो टू पेमेंट्स लिखा होगा। इस तरह से आपको एक रेड पट्टी देखने को मिलेगी। आपको क्या करना है, इसको जूम करेंगे तो यहाँ पर देखिए गो टू पेमेंट्स आ रहा है। अगर आप मोबाइल से काम कर रहे हैं आपका पेमेंट इन्फो आ जाएगा। आपको क्या करना है, ऊपर देखिए थ्री डॉट्स हैं, इससे डेस्कटॉप साइट पर आ जाना अगर आप मोबाइल से कर रहे हो, अदरवाइज आपका सारी चीजें सही शो होंगी। जैसे ही आप डेस्कटॉप मोड पर आओगे तब आपका ये पैटर्न खुल जाएगा adsense अकाउंट का। अब यहाँ पर आपको देखिए क्या देखने को मिल रहा है, इस तरह से एक रेड पट्टी आएगी जहां पर लिखा होगा identity verification के लिए। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे वेरीफाई इट नाउ. जैसे आप वेरीफाई इट नाउ पर क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरह से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए, what you will need for verification, मतलब आप जब वेरिफिकेशन करोगे तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे वेरिफिकेशन के लिए। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है you will need to verify your identity to keep earning on YouTube. अगर आप यूट्यूब से अर्निंग करना चाह रहे हो, कमाना चाह रहे हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, identity verification करना पड़ेगा। And ID to verify that it's real you, मतलब एक आईडी आपको लगानी पड़ेगी जिससे वेरीफाई हो जाए कि आप हो। क्या क्या आप लगा सकते हो, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सेप्टेड डॉक्यूमेंट्स इंक्लूडिंग, क्या क्या आप लगा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हो, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप लगा सकते हो, पासपोर्ट बना हुआ है तब आप आइडेंटिफाई identity verification इससे कर सकते हो, पैन कार्ड लगा सकते हो, वोटर आईडी कार्ड लगा सकते हो। यहाँ पर आप आधार कार्ड नहीं लगा सकते हो। अगर आपका आधार कार्ड बना हुआ है और ये सारे डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए इन चार में से कोई ना कोई आपका डॉक्यूमेंट होना चाहिए। जब इन चारों में से कोई आपका है तब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, स्टार्ट वेरिफिकेशन का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको लग रहा है ये सारे डॉक्यूमेंट्स में से कोई ना कोई आपके पास है तो आपको क्या करना है, स्टार्ट वेरिफिकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक करोगे इस तरह से एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ verify your identity. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए आपका लीगल नेम, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स पर आपका लीगल नेम चलता है और जो डॉक्यूमेंट्स में लिखा हो नाम वही आपको सेम यहाँ पर लिखना है लीगल नेम में, ठीक है। लीगल नेम में जब आप अपना नाम यहाँ पर टाइप कर लोगे अब आपको क्या करना पड़ेगा, सेलेक्ट आईडी टाइप, मतलब आईडी टाइप कौन सी आईडी का आप यूज कर रहे हो, ड्राइविंग लाइसेंस लगा रहे हो, पासपोर्ट लगा रहे हो, पैन कार्ड लगा रहे हो या फिर वोटर आईडी कार्ड। यहाँ पर मैं पैन कार्ड लगाकर वेरीफाई कर रहा हूँ तो पैन कार्ड लगा लिया। आप जो भी करते हो वो आपको यहाँ पर चूज कर लेना। फिर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर नीचे लिखकर आ गया Aadhaar cards not, Aadhaar cards are not accepted, मतलब आधार कार्ड एक्सेप्ट नहीं होंगे। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है आपको बैक ऑफ द फोटो लगानी है, मतलब फ्रंट ऑफ आईडी की एक फोटो लगानी है, एक बैक ऑफ आईडी, मतलब दो पार्ट होते हैं, एक आगे का एक पीछे का। तो आपको दोनों की फोटोज कैसे क्लिक करनी है मैं बता दूं यहाँ पर आपको साफ साफ, अदरवाइज आपका डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्ट नहीं होंगे, आपकी वेरिफिकेशन एक्सेप्ट नहीं की जाएगी और आपका अकाउंट रिजेक्ट भी हो सकता है, आगे प्रॉब्लम हो सकती है। आप जब भी किसी भी डॉक्यूमेंट्स की फोटोज क्लिक करेंगे आपको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर फोटोज क्लिक करनी पड़ेगी। उसके जो चारों कॉर्नर होते हैं, कॉर्नर में क्या होता है, चारों कॉर्नर में से कुछ भी कटा ना हो, एक भी पार्ट कटा ना हो, आपको ये ध्यान रखना। दूसरी चीज, कोई भी ब्राइटनेस, कोई भी एक्स्ट्रा चमक, कंट्रास्ट, ब्राइटनेस वगैरह आपके डॉक्यूमेंट्स पर ना आए, ऐसा कुछ भी ब्राइटनेस आपके डॉक्यूमेंट पर ना आए जो रीडेबल ना हो, ठीक है, ब्लर ना हो, आपका जो डॉक्यूमेंट्स आप क्लिक करो किसी भी तरह से ब्लर ना हो, पूरी तरह से रीडेबल होगा। जब इस तरह से आप फोटोज क्लिक करोगे उसके बाद जब आप अपलोड करोगे तो आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर देखिए जो भी अकाउंट का डॉक्यूमेंट है मैं उसको फ्रंट ऑफ आईडी लगाता हूँ और अपलोडिंग करता हूँ। यहाँ पर अपलोडिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपके नेट के ऊपर, आपके एरिया के ऊपर डिपेंड करेगा और आपका डॉक्यूमेंट कैसा है पूरी तरह से रीड करेगा। जब पूरी तरह से रीड कर लेता है इसके बाद ये अपलोड हो जाता है। इसके बाद आपको क्या करना है, बैक ऑफ आईडी, आपको बैक ऑफ आईडी की फोटो लगानी है। यहाँ पर मैं बैक ऑफ आईडी की भी फोटो अपलोड कर देता हूँ। फ्रंट कर ली, देखिए यहाँ पर जब फ्रंट अपलोड हो जाएगी तो इस तरह से कुछ बनकर आ जाएगा। अब अगर बैक ऑफ आईडी करता हूँ तो बैक ऑफ आईडी जब अपलोड हो जाएगी, एक्सेप्ट हो जाएगी, तो इस तरह से यहाँ पर क्रॉस लिखकर आ जाएगा, मतलब आपकी जो फोटोज होगी, जो डॉक्यूमेंट्स होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, नेम वगैरह उसका लिखकर। जब ये सारी चीजें हो जाएंगी, आप फ्रंट ऑफ आईडी भी अपलोड कर लोगे, बैक ऑफ आईडी भी अपलोड कर लोगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट पर क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर आपको अपना एड्रेस फिल करना पड़ेगा। देखिए एड्रेस आप वही फिल करिएगा जहां पर आपका जो लेटर होगा, जो adsense की तरफ से लेटर आएगा पिन वेरिफिकेशन के लिए, वो इजीली पहुंच जाए और आपका एड्रेस जो होता है वो डॉक्यूमेंट्स में होना भी चाहिए, ठीक है। पैन कार्ड में तो फिलहाल नहीं होता है, बाकी जो आप लगा रहे हो वो मैच करना चाहिए और वैसा ही रखना जो आपने पहले बार adsense में लगाया था वही एड्रेस होना चाहिए, ठीक है। आपका एड्रेस सही सही होना चाहिए, सारी चीज़ें उसमें सही फिल होनी चाहिए और मेरे अकॉर्डिंग आप उसमें अपना मोबाइल नंबर भी ऐड कर दीजिएगा, जिससे कि अगर पोस्ट ऑफिस से कोई भी लेटर आता है, पोस्टमैन को थोड़ा सा इशू होता है तो कॉल करके आपसे कंफर्म कर सकता है, ठीक है। आपको एड्रेस यहाँ पर फिल कर देना है।
जैसे आप एड्रेस लिख लोगे, सारी चीजें आप कंफर्म कर दोगे, इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है और जैसे सबमिट कर लोगे आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको चेक कैसे करना है, आप अपने अकाउंट पर जाओगे जीमेल पर, जीमेल पर जाओगे तो अगर आपके डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्ट हो गए तो आपको एक मेल देखने को मिल जाएगी कि आपके अकाउंट्स के जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अभी सबमिट किए हैं वो एक्सेप्ट कर लिए गए। अदरवाइज आप उसी adsense अकाउंट पर जाओगे, ऊपर थ्री लाइंस आपको मिलेगी, पेमेंट इन्फॉर्मेशन में जाओगे, वेरिफिकेशन चेक पर जाओगे, वहां पर आप क्लिक करोगे तो आपको वहां पर दिख जाएगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट्स है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है। इसके बाद 10 से 15 दिन लगते हैं, जितना आपका टाइम थोड़ा बहुत एरिया के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कब आपका लेटर आ रहा है। अगर कोई भी इशू नहीं रहता, सारी चीज़ें सही होती हैं तो आपका जो लेटर होता है वो आ जाता है। लेटर के बाद उसमें जो पिन आता है वो कैसे आपको अपने adsense अकाउंट में सबमिट करना है वो मैं आने वाली नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, क्योंकि यहाँ पर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम से रिलेटेड आपके डाउट सॉल्व किए जाते हैं और अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है। मिलते हैं नए वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री श्याम।